नबश्कार आप देखें दिलि 99 और मैं चारू जहां एक और कटुआ और उन्नाव में रेप केसिस पे पूरा देश आग बुबूला हो चुका है वहीं दूसरी और नेताओं की ओची हरकते भी कम नहीं हैं आपको बताते हैं अभी कुछ दिन पहले ही तमिलाडू के राजयपाल बनवारी लाल बाबू ने एक पत्रकार का गाल चुकर विवात को खड़ा कर दिया घथा उसके बाद में उन्होंने माफी भी मांगी थी लेकिर इस विवात के बाद में तमिलाडू के ही एक वरिष्ट नेता स्वी शेकर ने अपने एक पोस्ट से सभी को आखे नीची करने पर मजबूर कर दिया है जी हम आपको बता दें कि एस वी शेकर तमिलाडू के बीजेपी के एक वरिष्ट नेता है और उन्होंने अपने पोस्ट में अबद्र टिपड़ी की है उनका ये कहना है कि कोई भी न्यूज आंकर किसी भी बड़े व्यक्ति के साथ सोय बिना एक बड़ी आंकर नहीं बन सकती है इस तरीके का वाक्य और अब S.V. शेकर तो अब BJP क्या करेगी? इतना ही नहीं, S.V. शेकर ने अपने पोस्ट में ये भी लिखा है कि जो भी मीटिया इंस्टिउट्स हैं, वहाँ पर मीटिया रिपोर्टर्स नहीं बनाये जाते हैं बल्कि वहाँ पे महिलाओं का यौन उत्पीरन होता है और क कोई भी महिला बिना किसी बड़े व्यक्ति के साथ सोई रिपोर्टर या आंकर नहीं बन सकती है। इसी बीचे एक बड़ी खबर आई है कि IMF की अध्यक्ष क्रिस्टीन लेगाड ने प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी को ये नसीहत दे डाली कि उन्हें अपने देश में महिला सुरक्षा के लिए काम करना चाहिए। तो अब बीजेपी नेताओं की इस अभध्र टिपड़ी इस तरीकी की हरकते उसके बाद में उन्नाव और कटवा जैसे मामले के बाद में क्या प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी अपने अंतराश्ट्रिय दौरों पर कम ध्यान दे कर अपने देश की बच्चियों की सुरक् सब्सक्राइब करिये दिली 99